Hello friend, welcome to stock research centre. आज हम यहाँ पे बात करेंगे e voting. जब भी कंपनी की तरफ से यहाँ पे कोई मेल आता है, अगर आप किसी कंपनी के आप शेयर होल्डर हैं तो कंपनी की तरफ से कभी-कभी यहाँ पे e voting के लिए यहाँ पे क्या आता है, मेल आता है। तो सबसे पहले क्या होता है, रिटेल इन्वेस्टर होता है ना जो, वो बहुत ही ज़्यादा घबरा जाता है, क्या है e voting, कैसे करेंगे, नहीं करेंगे तो क्या होगा, क्या e voting हमको करना चाहिए। सारे जो सवाल हैं आपके यहाँ पे, सारे सवालों का यहाँ पे मैं आंसर देने वाला हूँ। तो stock market में जो e voting है ये कैसे करें, ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में सिर्फ आपके मैं सवालों का यहाँ पे जवाब दूंगा। तो सबसे पहला चीज़ क्या है, e voting है क्या। देखिए, किसी कंपनी के अगर आप शेयर होल्डर हैं, यदि आप कंपनी के पास कितने हैं शेयर, 100 शेयर हैं, और आपने कंपनी के क्या किए हैं, 2 या 5 शेयर आपने बाई किए हैं। क्या किए हैं, 5 शेयर बाई किए हैं। तो आप कितने परसेंट के कंपनी के शेयर होल्डर हो गए, 5% के कंपनी के क्या हो गए, शेयर होल्डर। अब जब आप कंपनी के शेयर होल्डर हो गए, बड़े-बड़े यहाँ पे शेयर होल्डर को कंपनी बुलाती है, मतलब जब भी उनका एजीएम मीटिंग होता है, मतलब जब उनसे कुछ वो किया जाता है, पूछा जाता है, तो शेयर होल्डर भी यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कंपनी अपने कोई भी चीज़ करने से पहले कंपनी अगर अपने शेयर होल्डर से पूछती है, ज़्यादातर प्रमोटर के पास ही होल्डिंग रहती है, 50% के आसपास किसके पास होल्डिंग रहती है, प्रमोटर के पास। तो अगर यहाँ पे जो 50% होल्डिंग है ऑडियंस के पास, मतलब ऑडियंस नहीं, सॉरी ऑडियंस गलत बोल गया, शेयर होल्डर बोलना चाहिए, 50% शेयर होल्डर के पास है। तो कंपनी आती है, पूछती है शेयर होल्डर से कि हम इस बिजनेस में निवेश कर रहे हैं या नई चीज़ मैं यहाँ पे ला रहा हूँ, तो क्या आप हमारे साथ एग्री हैं कि नहीं हैं। करेगी तो कंपनी ही, क्योंकि 50% शेयर होल्डिंग उसके पास ही है, तो वो जीतेगा तो कंपनी ही इसमें वोटिंग में। बट पूछती है, राय लेती है, और अगर राय सही भी रहती है तो कंपनी उस पर विचार करती है। तो वही चीज़ है यहाँ पे 5% शेयर होल्डिंग है, तो आपसे यहाँ पे वोट लिया जाएगा कि क्या कंपनी की आगे ग्रोथ के लिए क्या करना चाहिए, हर चीज़ पूछा जाता है, उसमें आपको वोट करना चाहिए। वोट, वोट वाला मैं वीडियो अलग से बताऊंगा। तो यहाँ पे पूछा जाता है ये चीज़ें, तो क्या आपको e voting करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए stock market में। कब जब भी आपके पास लेटर आएगा, मैं लेटर दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से लेटर आता है। यहाँ पे देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से आपके पास लेटर आएगा। यहाँ पे स्पाइस जेट से रिलेटेड कुछ इस तरीके का लेटर आएगा। मेरे को यहाँ पे 17 अगस्त को ये लेटर जारी हुआ है। यहाँ पे क्या बोला गया, subjected postal ballot notice and remote electronic voting. तो यहाँ पे वोटिंग के लिए बोला गया है, तो वही चीज़ें हैं, आपके पास भी ऐसा लेटर आएगा और आगे आपका आईडी पासवर्ड भी दिया रहेगा ताकि आप उस आईडी पासवर्ड से लॉगिन करके यहाँ पे मतलब वोट दे सकें।
और यहाँ पे आपकी क्लाइंट आईडी भी दी रहेगी, ये देख सकते हैं क्लाइंट आईडी दी है और मेरा नाम भी दिया हुआ है। तो इस तरीके से आएगा। और क्लाइंट आईडी के साथ अगर आपको पासवर्ड मिलता है तो आप पासवर्ड के थ्रू मतलब लॉगिन कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है वोटिंग के लिए। अब बात आती है कि वोटिंग करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। यहाँ पे वोटिंग करना चाहिए, इससे यहाँ पे कंपनी को रिव्यू जाता है कि आप उसके बारे में, उसके कंपनी के बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या विचार रहे हैं, कंपनी जो ट्रेंड में चल रही है क्या सही ट्रैक पे है। सभी लोगों से पूछेंगे तभी तो पता चलेगा जो हमारी कंपनी है सही ट्रैक पे चल रही है कि नहीं चल रही है। और दूसरी चीज़ है यहाँ पे, अगर e voting नहीं किया जाए तो क्या होगा, यहाँ पे शेयर होल्डर को नुकसान होगा कि प्रॉफिट होगा, ये चीज़ मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर आप ई वोट नहीं करते हैं तो कोई भी आपका यहाँ पे ना तो नुकसान होगा ना ही यहाँ पे कोई फ़ायदा होगा। बट आप कंपनी को बता सकते हैं, अपनी राय दे सकते हैं, क्योंकि शेयर होल्डर से कंपनी क्या पूछती है, अपना आपकी जो राय है वो पूछती है। तो ये चीज़ करनी चाहिए। बट यहाँ पे अगर आप नहीं करते तो आपके शेयर में कोई भी नुकसान नहीं होगा। आपका शेयर जैसे ट्रेड हो रहा था वैसे ही यहाँ पे ट्रेड होगा। आप जब बेचना चाहें उस बेच सकते हैं, एग्जिट करना चाहें एग्जिट कर सकते हैं, और अगर आप ऐड करना चाहें तो ऐड भी कर सकते हैं, कोई उससे नुकसान या फ़ायदा नहीं होगा। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। e voting क्या है मैं पूरी डिटेल में समझा दिया हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और अपने भाई को सपोर्ट करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके। बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है यहाँ पे कैसे करते हैं e voting वो चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा लाइव के साथ, यहाँ पे पूरा का पूरा वीडियो में रहेगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।